Jay Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का Hindustan agriculture Academy के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मित्रों, आज हम पढ़ने वाले हैं राइस के बारे में। राइस से जुड़े उन सभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं और जो प्रश्न छूट जाएंगे उनको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे पार्ट बी के रूप में। हम वन बाय वन एक क्रॉप को पढ़ेंगे और उसके सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके फ्रेंड्स, आगे चलते हैं हम राइस के क्रॉप के पास। मित्रों, पहला क्वेश्चन है rice is which type of plant. Friends, इसमें यह पूछा गया है कि राइस का जो ग्रोइंग हैबिट है ये शॉर्ट डे है कि ये लॉन्ग डे है कि ये डे न्यूट्रल है क्या नन। शॉर्ट डे प्लांट वह प्लांट होते हैं जिनको छः से आठ घंटे की सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, उन्हें हम शॉर्ट डे प्लांट कहते हैं। जिनको बारह से अठारह घंटे की आवश्यकता होती है उन्हें लॉन्ग डे कहते हैं। जिन पे सूर्य के प्रकाश या दिन और रात का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है उन्हें डे न्यूट्रल प्लांट कहते हैं। तो राइस हमारा किस कैटेगरी में आता है हमें ये पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा शॉर्ट डे प्लांट। खरीफ सीजन की जितनी भी क्रॉप्स होती हैं वो शॉर्ट डे क्रॉप्स होती हैं, ये हम लोगों को याद रखना होगा। और जो लॉन्ग डे की क्रॉप्स होती हैं वो मोस्टली रबी सीजन्स में ग्रो की जाती हैं। तो इतनी जानकारी आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आई होगी और कुछ जानने को मिला होगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा एक क्वेश्चन है the scientific name of rice is. हमारे राइस का वैज्ञानिक नेम क्या है? तो हमारे चार ऑप्शन हैं। पहला है ओराइजा सटाइवा, दूसरा है ओराइजा ग्लेबरिमा, तीसरा है बोथ और चौथा है नन। देखिए, इसमें एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि जो पूरे वर्ल्ड में उगाया जाएगा मोस्टली हम उसके बारे में बात कर रहे हैं फ्रेंड्स। जैसे कि स्लाइड के माध्यम से हम देख सकते हैं कि एक फ़ोटो लगा हुआ है कि ओराइजा की टू कल्टीवेटेड वैरायटीज़ होती हैं और ट्वेंटी टू विल्ड species होती हैं। तो जो ओराइजा सटाइवा है और ओराइजा ग्लेबरिमा है, ये दोनों केवल कल्टीवेटेड वेराइटीज़ हैं और अन्य जो 22 वेराइटीज़ हैं वो विल्ड species हैं, जिनका यूज हम वेराइटल डेवलपमेंट के लिए किया जाता है। तो देखिए, जो ओराइजा सटाइवा है उसे एशियन राइस भी बोला जाता है और ग्लोबल राइस भी बोला जाता है, जबकि ओराइजा ग्लेबरिमा वेस्ट अफ्रीका में ओनली ग्रो किया जाता है। तो ज़्यादातर अगर ऐसा दिया होगा तो ओराइजा सटाइवा ही सही होगा फ्रेंड्स। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ रही होगी। हमारा अगला क्वेश्चन है rice belong to which family. जो राइस की फैमिली है वो क्या है? तो पहला ऑप्शन है ग्लेबरिमा, दूसरा है पोएसी, तीसरा है grass family, all of these. अब एक क्वेश्चन में तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो एक ही चीज़ को प्रदर्शित करते हैं, यानी इन तीनों की बात एक ही है, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा ऑल ऑफ these. कभी-कभी आपको दे देगा कि ये ग्रेमनी है या पोएसी है या ग्रास फैमिली है, जब ये तीनों एक साथ दिए होंगे तो ऑल ऑफ these option हो जाएगा, वरना इन तीनों में से आपको कोई एक मिलेगा। फ्रेंड्स, ये आपको शायद क्वेश्चन पसंद आया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओरिजिन प्लेस ऑफ राइस, जो राइस का जन्म स्थान है ये कहाँ है? तो पहला आंसर है हमारा, पहला ऑप्शन साउथ ईस्ट एशिया, दूसरा है यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तीसरा है इंडो बर्मा और चौथा है ए एंड सी। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल आप लोग सही सोच रहे हैं, इसका आंसर जो होगा वो ए एंड सी होगा, साउथ ईस्ट एशिया और इंडो बर्मा। जब केवल इंडो बर्मा दिया होगा तब इंडो बर्मा सही होगा, बाकी अगर ऐसा दिया है तो ये ऐसे प्रकार से हम क्वेश्चन को कर लेंगे। ठीक है, तो हम आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है sowing time of Aus rice. हमारे इंडिया में जो राइस की ग्रोइंग टाइम है या ग्रोइंग सीजन है तो वर्ष भर में तीन बार इसकी बुआई की जाती है। तो उनका नाम है अस राइस, Aman rice और बोरो राइस। ये तीन प्रकार के यानी तीन सीजन में उगाया जाता है हमारा राइस। तो इसके लिए एक ट्रिक होती है, कब इसकी हम सोइंग करते हैं, कब हम इसका कल्टीवेशन या हार्वेस्टिंग करते हैं, तो उसके लिए एक ट्रिक है, वो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप लोग ध्यान रखेंगे। देखिए, ये हमारा हो गया अस, ये हो गया अमन और ये हो गया बोरो, यानी अस अमन बोरो। तो ये हो गया हमारा राइस। तो इनके लिए दो चीज़ें होती हैं, एक हो गया सोइंग टाइम और एक हो गया हार्वेस्टिंग टाइम। तो अस अमन बोरो ये तीन जगह हम डिवाइड कर दिए। तो पहला एक ट्रिक होता है मजनू, तो एम जे एन ये हो गया मजनू, और ये सोइंग के लिए हो गया, और हार्वेस्टिंग के लिए हो गया एस एन और एम। तो मजनू बोते हैं और सनम काटते हैं। तो हार्वेस्टिंग के समय एस एन एम, सोइंग के समय एम जे एन, और ये हमारा अस अमन बोरो हो गया। तो ऐसे हम याद रखें। इस ट्रिक के माध्यम से हमको पता चल गया कि अस का जो सोइंग टाइम है क्या है, एम यानी मई जून, तो मई जून हो गया। ये आंसर आपको याद हो जाएगा और आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा फ्रेंड्स। तो अगली बार हम जब पढ़ेंगे ये क्वेश्चन तो तुरंत हम आंसर इसका कर सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है Aus rice is known as, Aus rice is known as. तो हमारा एक क्वेश्चन है कि अस राइस को क्या कहते हैं, Aman rice, boro rice, Atman rice. तो ये आंसर आपको लगाना है, इसका सही आंसर है अटमन राइस। तो अस राइस को अटमन राइस भी बोल सकते हैं, या आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है what is the sowing time और what is the harvesting time, Atman rice और अस राइस। इस प्रकार से हम आपको क्वेश्चन बता रहे हैं, ऐसे पूछा जा सकता है। Sowing time of Aman rice, हमने वो ट्रिक बताई थी, उस ट्रिक के माध्यम से आप बता सकते हैं। तो हमारा जो sowing time of Aman rice है तो क्या हो जाएगा, जून जुलाई। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो आप इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले अगली वीडियो बनाने का। हम वन बाय वन सारी क्रॉपों को इसी प्रकार से डिस्कस करेंगे। राइस से लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी क्वेश्चन बनते हैं, हम उसी को डिस्कस करेंगे। जो आज होते हैं इस वीडियो में वो आज करेंगे, वन पार्ट भी राइस का लेके आएंगे, उसमें सारे क्वेश्चन होंगे। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि राइस से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे इन्हीं से बनेंगे फ्रेंड्स। मेरे प्यारे दोस्तों, चलते हैं अगले की, अगले क्वेश्चन की तरफ। Sowing time of boro rice, sowing time of boro rice कि यानी बोरो राइस को हम कब बोते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा दिसंबर टू जनवरी, यानी दिसंबर से जनवरी के बीच में हम बोरो राइस को बोते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अमन राइस को और क्या कहते हैं, अमन राइस को किन किन नामों से जाना जाता है। तो अमन राइस को नाम जाना जाता है खरीफ राइस या विंटर राइस या बोथ ए एंड बी या इनमें से कोई नहीं। तो अमन राइस को हम जानते हैं विंटर राइस। आपका आंसर एकदम सही है फ्रेंड्स। तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। In which rice lodging does not occur. Rice की किस वैरायटी में लॉजिंग नहीं होता है या गिरती नहीं है? तो एक इंडिया का species होती है, एक जापानिका होती है, एक जावानिका होती है, ऑल ऑफ these. इन चारों में क्या लॉजिंग नहीं पाई जाती है या किसी एक वैरायटी में लॉजिंग नहीं पाई जाती है? सपोज that जो हमारे इंडियन की देसी वैरायटीज़ ग्रो की जाती हैं इंडिया में तो काफ़ी टाल होती हैं। तो क्या होता है, जब वाटर लॉगिंग हो जाती है तो ये क्या होती हैं, लॉजिंग हो जाती है, गिर जाती है। जबकि ये इंडिका राइस की खास प्रॉब्लम है। जबकि जापानिका राइस क्या होता है, इनकी जो लेंथ होती है वो छोटी होती है इन इंडिका की अपेक्षा, तो इन ये बौने होते हैं तो इसमें लॉजिंग नहीं पाई जाती है। तो ये याद रखना है हमको, जापोनिका राइस में लॉजिंग नहीं पाई जाती है। और ऐसे भी याद रखते हैं जो जापानीज लोग होते हैं उनकी हाइट कम होती है, तो जिनकी हाइट कम होगी वो गिरते नहीं हैं। तो इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं कि जापोनिका राइस में लॉजिंग नहीं पाई जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि inflorescence of rice, inflorescence of rice is known as. जो हमारा राइस का इन्फ्लोरेसेंस होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? रिसेम कहते हैं, पेनिकल कहते हैं, स्पाइक कहते हैं, कैटकिन कहते हैं। फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि ये क्या है, इन्फ्लोरेसेंस के एक प्रकार हैं। तो राइस में कैसा पाया जाता है, तो हमको ये पता होना चाहिए कि राइस का जो इन्फ्लोरेसेंस है उसे क्या कहते हैं। तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इसका जो है रिसेम होगा या पेनिकल होगा या स्पाइक होगा या कैटकिन होगा। तो आप बिल्कुल सही बताएंगे। इसका राइस जो आंसर होगा वो होगा पैनिकल। जो पेनिकल होता है वो राइस का इन्फ्लोरेसेंस होता है। लेमा पेलिया टुगेदर काल। तो जो फ्लावर का जो हमने फ्लोरेसेंस पढ़ा था इसके प्रीवियस क्वेश्चन में, तो जब हम इन्फ्लोरेसेंस के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें दो पार्ट होते हैं, एक लेमिया होता है, लेमा होता है, एक पेलिया होता है। तो जब इन दोनों को मिला देते हैं, ज्वाइंट कर देते हैं लेमा को और पेलिया को, तो उसे क्या कहते हैं? हल कहते हैं, हलेमा कहते हैं, पेलिया हल कहते हैं या कुछ नहीं कहते। बिल्कुल सही जवाब आपका है हल कहते हैं। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि लेमिया पेलिया टुगेदर क्या कहते हैं, हल कहते हैं राइस के केस में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In SRI system rice stand for. जो हमारा एसआरआई सिस्टम होता है उसमें एस का मतलब क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो एस से फॉर सिस्टम या एस फॉर सेलो एस फॉर सिस्टम या एस फॉर सेलो या एस फॉर सेम या नन। इसमें हमारा कौन सा आंसर होगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। एस फॉर सिस्टम, इसका पूरा नाम होता है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन। बिल्कुल सही आपने बताया है, बिल्कुल सही सोचा है। तो I hope आप लोगों को राइस के इस क्वेश्चन को करने में मज़ा आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन को नस्ते नाबूद करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है S R I for first develop at which place. जो हमारा एस आर आई था वो यहाँ पे गलत हो गया है, फॉर नहीं होगा, सॉरी। तो S R I first developed at which place, यानी वर्ल्ड के किस स्थान पे सबसे पहले एस आर आई मेथड को अपनाया गया था। तो हमारे पास ऑप्शन है राइस, हमारा ऑप्शन होगा चाइना, यूएसए, इंडिया, मेडागास्कर। इन चार ऑप्शन में से एक सही है। तो आपको गैस करना है, आपने पढ़ा होगा कि जो एस आर आई मेथड होता है वो हमको कहाँ से मिला था, मेडागास्कर से। बिल्कुल आपका आंसर सही है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं अगले वीडियो की, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हमारा है S R I system developed in the year. जो एस आर आई सिस्टम था किस ईयर में ये डेवलप हुआ, तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ तिरासी में। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। S R I system developed by, यानी एस आर आई सिस्टम किस साइंटिस्ट ने दिया। तो इसमें चार ऑप्शन हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। आप बताइए कौन सा आंसर सही होगा। तो एकदम सही आपने बताया है, फ्रेंड एच डी लॉनी, इन्होंने ही एस आर आई सिस्टम को डेवलप किया था। इस एस आर आई से ही जुड़ा एक और अभी हम जो है क्वेश्चन इंटरेस्टिंग पढ़ने वाले हैं। इस क्वेश्चन में बताया गया है कि राइस में अगर हम एस आर आई सिस्टम को एडॉप्ट कर लेते हैं तो कितनी यील्ड बढ़ जाएगी, पचास से साठ परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट या पचास से नब्बे परसेंट। तो आप लोग बताइए कि इसमें कितनी यील्ड बढ़ सकती है नॉर्मल, नॉर्मल यील्ड से, और अगर हम एस आर आई सिस्टम को अपना लेते हैं तो, तो आपका बिल्कुल आंसर सही है फिफ्टी टू नाइन्टी परसेंट। यानी अगर हम एस आर आई मेथड अपना लेते हैं तो इसकी राय जो यील्ड है वो फिफ्टी टू नाइन्टी परसेंट बढ़ जाएगी। नेक्स्ट हमारा है राइस में पॉलिनेशन होता है कैसा? क्रॉस पॉलिनेशन होता है, सेल्फ पॉलिनेशन होता है, ओपन क्रॉस पॉलिनेशन होता है या ऑल ऑफ these. इसमें चारों ऑप्शंस में से कौन सा आंसर आपका सही होने वाला है दोस्तों? बिल्कुल आप सही बताने वाले हैं, इसका आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं आप लोग यहाँ तक पहुँचे हैं कि नहीं पहुँचे हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमने इसलिए स्किप कर दिया है कि आप लोग कमेंट करेंगे और पता चलेगा हमें राइस में पॉलिनेशन कैसा होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा इन सभी प्रश्न अच्छे लगे, हेल्पफुल लगे तो आप हमें सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए या हमारे वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, Jay Hind, बाय बाय।